हेलो एवर्यवन मेरा नाम अमान है तो आज हम शूरू करेंगे अपनी नए वीडियो जिसमें हम देखेंगे के जिसे लाइस टाइम वीडियो जो हमने देखा कभर की थी चीज़े हैं प्रोडक्स एट्रिबूट्स ठीक है नौ तो इसी में भी ये प्रोडक्स एट्रिबूट ठीक है तो हमारे ये बैकंड से डिफरंट जो एट्रिबूट से प्रोड़क्स के वह थो हमने एड कर लिये थे लेकिन आपके रहेगा था हमारे इमेज़ रहेगे थी अल्टरनेट इमेज़ तो यहां पर मुल्टिपल इमेज़ आनी है ठीक है तो यह इसको भी हमने मड्यूल बनाना है हमने एड मेंड कर ठीक है तो हमने साइजिस फिक्स करनी है थे ठीक है इसको हम जब हमारे ये प्रोड़क्स वाला इमेज़ वाला ठीक हो जाएगा तो तो फिर्स आफोल मैं करूंगा एक रौ। तो रौट करेंगे तो रौट करने से पहले हमें एक डैटा वीज भी मनानी है तो चलिए पहले रौट कर लेते हैं तो रौट करेंगे हम यह प्रोट्रक्स एट्रिब्ट्स हैं तो इसी को मैं कोपी कर लेता हूं कोपी करने के बाँ मैं यहां पर पेस्ट कर जीता हूं यहां पर आजएगा हमारे पास एड़ इमेजेज और आईटी को हम यूज करें प्रोट्रक्स कंट्रॉलर में हमारे पास आजएगा एड़ इमेज़ ठीक है यह हमारा मेतड हो गया तो अब हम जाएंगे अपने प्रोट प्रक्स कंट्रोलर में जाके हम एक राउट अपना क्रेट करेंगे तो हम में बनाएंगे पुब्लिक फंक्शन रिक्वेस्ट डॉलर रिक्वेस्ट डॉलर आईटी इसके तो यहां पर हम रिटर्न करवा देंगे रिटर्न व्यू एडमिन के फॉल्डर में डॉट प्रोड़क्ट्स डॉट एड इमिजिस ठीक है यह हमारी है फ्रेंट का पेज जाए ठीक है तो एरो चो कर रहा है पॉब्लिक फंक्शन ओके एड इमिजिस ठीक है तो यह होगे चीज़ क्लेर तो नेक्स्ट टैपको हम क्या क करेंगे हम first of all क्या करते है एक पेज बनाएंगे ठीक है एडमिन के फॉल्डर में प्रोड़क्ट्स का फॉल्डर वहां पे एक पेज बनाएंगे हम तो हम जाएंगे प्रोड़क्ट्स तो यहां पर हम एक प्रोड़क्स के फोल्डर में हम रहेंगे एड़ इमेजस की एक ब्लेड फाइल तो मैं यहां पर एक न्यू फाइल ग्लेड करूंगा तो इसलेड फ्रेडियों वीज्व में फाइल यहां पर पेस्ट कर देता हूं तो यहां पर आजेगा मारे प्रड़क्स एड़ यहां पर लिएता हूं चीजिकर इमिजिस एड़ करनी है तो यहाँ पर जहेंगा वीव प्रोडक्स ठीक है और यहाँ पे हमारे पास आहाँ पैनल प्रोड़क्ट ने पुर्ड़क्ट को पॉर्ड़ कोलर अौके इड्रिबूर इपक्य आखिए इसको हम यहांसे भी कतम कर रहें ठीक तो अब हमने एड्राण है अपनी बॉसेटल सिर्फ करोते रहे हैं मॉल्टिपल इमिज्डियूर रहे तो हमें ना इसकी ज़ूरूर थन फॉर्म तो हमें चाहिए ठीक तो यहां पे हम कर देंगे add images product detail ठीक है ID post ठीक है तो यहां पे हमें सिर्फ अभी तफला यह चीज़ें नहीं चाहिए तो SKU यह भी हमें नहीं चाहिए इसको मैं remove करूँ है यहां से तो सिंपल हमें एक image चाहिए ठीक है तो यहां पर आजएगी image का label ठीक है मेरी कास में से product name product code हमें देना चाहिए ठीक है क्योंकि इसे पता चाहिए जाते है कि कौसर प्रोड़क्टर और उसका ठीक है यह code ठीक है code की जड़र की जड़रत नहीं है I think there is a color भी चला है code करते हैं यहां पर copy करता हूं यहां पर paste करता हूं और यह आजएगा मरपास image ठीक है image आगे मरपास और इसको मैं यहां से remove कर रहूं कि मैं जड़रत नहीं है ठीक है और यहां पर आजएगा मरपास यहां पर हम देनेंगे input type file ठीक है नेम होजएगा मरपास image हम अरे में भी लेंगे ठीक है multiple images होगी मरपास image और multiple ठीक है यह होगे save और products details हमने इसकी value भी call करवानी है ठीक है तो उस्ट के लिए हमेंगा करना पड़ेगा हम जाएगा यहां पर यहां पर यहां पर फरस्ट आप अपर अपने जितने भी products का जो है data वह हम इसको इसको एक variable store करवा देते हैं dollar products details is equal to products where where id is equal to dollar id first ठीक है और इसको हम use करने का इस variable को with compact products product details ठीक है तो इसको copy किया यहां पर paste करें ठीक है कोपी करूंगा कोपी करने के बाद मैं यहां पर paste कर दो ठीक है okay यह क्यों होगे अच्छा तो यहां पर आजएगा मारे पास add images ठीक है product details यहां पर आजएगा warning इसको हम दे देते हैं जी info info अगर next आजएगा माल पर यहां पर मैं कर दोंगा इसको image और माल पास आजएगा जी चीक है तो let's save इसको save करते हैं तो इसको save करने के बाद हम इसको check कर लेते हैं हम जाएगा view products में view products में देखते हैं वह बटन शो हुआ है यह नहीं हुआ जी हाँ यह देखते हैं माल पर इमेज़ का खांगा ठीक है तो इसको क्यों नहीं हम इनको title भी देते हैं ताकि बटन चाल जाता है कि यह किस चीज के लिए क्योंकि हमने icon यूज कर रहे हैं तो इस वह से इसको हम देखते हैं जी title यहां से होगा add images इसको हम title देखते हैं attributes add attributes और यह आज है कमारे पास title edit product ठीक है और यह आज है कमारे पास title delete product ठीक है तो अब मैं इसको refresh करेंगा तो आप यह देखते हैं किस चीज के लिए हैं तो आप यह देख सकते हैं तो यहां पर मैं लिख रहा है तो यह देखें add images add attributes एडिट डिलीट ठीक है तब मैं इस image पर क्लिक करेंगा तो देखते हैं हमें इसके page पर लेकर जाता है यहां ले तो आया तो report भी देख रहते हैं जी हां white t-shirt white ठीक है images और यहां से हम image add करेंगे ठीक है तो यह तो बन गया हमारा page तो उसके लिए अब हमें का करना में एक database create करनी है तो database करने के पर हम जाएंगे अपने workshop database में तो यहां पि हम एक और निया table create करेंगे ठीक है तो इस table का नाम होगा हम अर पास products images ठीक है products images के नाम से table और इसको मैं go कर दूँ है तो यह table create होगा first हम एक चाहिए एक id चाहिए और एक हम इस product id भी चाहिए ठीक है product id के बाद हमारे पास आएगा एक image का attribute और इसके पाद next हमारे पास created add and एक हमें चाहिए row created add and updated add ठीक है तो updated की भी चाहिए तो यह updated add ठीक है तो यह इमेज होगी में आपको वोडशार में तो इसको मैं कर दो तो 255 और created add को date और updated add को भी date ठीक है तो वो save करता है इसको जी हाँ यह प्रोड़क्स इमेजिस का आप देख सकता हमारे को टेपल क्रेट हो गया तो अब हमारा काम है आगे इसको हम कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाएंगे ठीक है इनको इंस्ट्रक्शन देंगे अपने इस मैतर में तो आपसे मेरी रुक्वेस्ट यह है काईली मेरी वीडियो फूल देखा करें ठीक है तो मुझे आपकी स्पोर्ट की जुरूरत है और मुझे यह मुझे में बहुत अच्छी स्पोर्ट मिली आपकी मिझे मेरे बहुत से सब्स्वाइबर्स गेन हुए ठीक है तो मैं आगे भी आपकी हल्प चाता हूं तो प्लीज मेरी वीडियो फूल वोच किया गरें ठीक है तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में झाने हिए तो प्लीज थे devi तो